Hello guys, Ubed experiment youtube channel में आपका 100% स्वागत है। तो Friends, आज की वीडियो में हम बनाते हैं 5 वोल्ट डीसी soldering iron. तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए और वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर soldering iron का बिट बनाने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ safety pin का, जो कि आप देख सकते हो स्टील की होती है। और फ्रेंड्स इसको ऊपर की तरफ से हम तोड़ लेंगे, आप हल्का हल्का मोड़ कर उसे तोड़ सकते हैं। और दूसरे नंबर पर मैं यूज़ कर रहा हूँ एल्युमिनियम की खाली रॉड, ये अंदर से खोखली होती है। और फ्रेंड्स ये आपको इजीली मिल जाएगी क्योंकि ये कबाड़े की शॉप पर आपको मिल सकती है। दोस्तों तीसरी सामग्री में मैं यूज़ कर रहा हूँ घर के बर्तन मांजने का जूना। तो Friends आप देख सकते हो ये इजीली सबके घर में मिल जाएगा, जो कि नॉर्मल परिवार से होते हैं। और फ्रेंड्स ये जो स्टील की छिलन होती है इसका मैं nichrome wire की तरह यूज़ करूँगा, ये आपको काफ़ी ईजिली यानी बिल्कुल फ्री बराबर पड़ सकती है। दोस्तों अगर आप भी 5 वोल्ट डीसी soldering iron बनाना चाहते हो तो प्लीज़ nichrome wire का यूज़ मत कीजिएगा, आप इस ट्रिक का यूज़ कीजिएगा, 100% आपको कामयाबी मिलेगी। दोस्तों स्टील की स्क्रैप में से आपको छोटा सा एक टुकड़ा काट लेना है और हमारे पास जो safety pin है उसमें अंदर का जो सबसे मेन होल आप देख रहे हो, मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो इसके अंदर हमें राउंड बाय राउंड 2-3 राउंड इसके स्टील के स्क्रैप के देने हैं। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की शेप बनेगी, आपको सिर्फ 2 से 3 राउंड देने हैं इसको। दोस्तों मैं यहाँ पर एल्युमिनियम की रॉड के ऊपर हीट सिंक पाइप का यूज़ कर रहा हूँ ताकि हमारे हीट सिंक पाइप पर कोई काला या कोई हीटिंग से कोई शॉर्ट सर्किट ना हो सके। तो आप देख सकते हो करीब से इस तरीके से आपको लगाना है। और दोस्तों इसके बाद मैं यूज़ करूंगा अपनी तैयार safety pin का। तो safety pin को मैंने इसके ऊपर बाइंड करना है। तो Friends बाइंड करने के लिए आपको मैं बताता हूँ कि कॉपर का वायर ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि फ्रेंड्स उससे अच्छी लुकिंग भी आएगी और मजबूताई भी आएगी। तो Friends आप देख सकते हो मैं इसके ऊपर स्टेप बाय स्टेप उसके ऊपर लपेट दूंगा। और Friends ये हमारा जो पिन है, यानी मैंने इसकी जो नॉब बनाई है आयरन की, तो ये ज़रा सी भी हिलनी नहीं चाहिए, आपको इतनी टाइट तरीके से इसको लपेटना है। दोस्तों आप इसको मजबूत करने के लिए स्टील का वायर या आपके पास कोई भी ऐसी चीज़ हो जो इसको मजबूती से पकड़ सके, आप उसको यूज़ कर सकते हो। दोस्तों इसके बाद आपको 5 वोल्ट डीसी सॉकेट का यूज़ करना है। और फ्रेंड्स जो मैंने वीडियो की शुरुआत में आपको एक लकड़ी का बैट दिखाया था तो उसका यूज़ करना है। तो इस तरीके से आप इसके अंदर 2 होल कर सकते हो, मैंने इसे ड्रिल की मदद से होल कर लिए थे। तो Friends आप आगे की तरफ का होल इसका देख सकते हैं, मैंने 5 एम एम के बिट से इसका यूज़ किया है। दोस्तों यहाँ पर हमारा बिट तो तैयार हो चुका है, लेकिन अभी इसके कनेक्शन करने बाकी हैं। तो कनेक्शन करने के लिए हमें 2 एक्स्ट्रा वायर लेने होंगे और इनके दाएं बाएं कनेक्ट कर देने हैं, यानी फ्रेंड्स इसका कोई नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं होता है। दोस्तों दोनों वायरों को मैंने बिट के अंदर डाल दिया है और आप यहाँ देख सकते हो मैंने बिट को कनेक्ट करने के लिए फास्ट ग्लू का यूज़ किया है। तो आप बैट के अंदर इसको कनेक्ट करने के लिए फास्ट ग्लू का यूज़ कर सकते हैं, ये काफ़ी मजबूत होता है। तो Friends आप एक बार और देख लीजिए मैंने इसे किस तरीके से बनाया है।
दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो हमने जो nichrome wire की जगह स्टील की स्क्रैप का यूज़ किया है, इसके दो वायर निकालकर अपने डीसी सॉकेट के वायरों से कनेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों चलते हैं इसकी पेंट की तरफ और आप देख सकते हो कि पेंट होने के बाद ये कितना खूबसूरत लग रहा है। और अगर आप भी इस पर पेंट करना चाहते हो तो आप स्प्रे का यूज़ कर सकते हो, जो कि आपको ईजिली अस्सी रुपये का मिल जाएगा। और दोस्तों मैं इसकी टेस्टिंग करने के लिए 5 वोल्ट डीसी चार्जर का यूज़ कर रहा हूँ, जो कि मोबाइल का चार्जर होता है। आप देख सकते हो मैंने यहाँ डीसी सॉकेट में इसको कनेक्ट कर दिया है और फ्रेंड्स इसको मैं 230 वोल्ट में जाकर कनेक्ट कर दूंगा। तो आप देख सकते हो कनेक्ट होने के बाद ये कितना अच्छा वर्क कर रहा है। और फ्रेंड्स ये आयरन जो है वाकई में वर्क कर रहा है। कभी आप सोच रहे हो कि मैंने इसको 12 वोल्ट की सप्लाई दी है, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप करके देख सकते हो। और दोस्तों चार्जर को लगाते ही ये वर्क करेगा और चार्जर को हटाते ही ये ठंडा हो जाएगा, यानी बहुत ही तेज़ी से ये वर्क करता है अपना। और दोस्तों मुझे काफ़ी अच्छा लगा वो इसलिए क्योंकि ये हैंड टू हैंड गर्म हो जाता है और इसका वेट नहीं करना पड़ता है। तो आप इसका अगर यूज़ करोगे तो ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक करोगे और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करोगे। तो इससे पहले इसका आप यूज़ करो, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप इसे शेयर ज़रूर कीजिए।